दुनिया की उस भीड़ को छोड़कर आज चुनिंदा लोगों के बीच आ गए। दुनिया की उस भीड़ को छोड़कर आज कुछ चुनिंदा लोगों के बीच आ गए। सच तो ये है मेरे जारो कि आज हम जिंदा लोगों के बीच आ गए। आप सबको मिले कामयाबी, आप सबको मिले कामयाबी, यही पैगाम है मेरा। आए हुए सभी मेहमानों को झुक झुक कर सलाम है मेरा, झुक झुक कर सलाम है मेरा। वेलकम करते हैं दोस्त पूरे dewsoft का, जो अपने लिए अपनी फैमिली के लिए सपने पूरा करना चाहते हैं। जो भी लोग इस सेशन में आए हैं सभी लोगों का वेलकम करते हैं, थैंक्स करते हैं मैं अपने सभी ग्रेट सीनियर्स का जिनकी बदौलत हम आगे बढ़ते जा रहे हैं। थैंक्स करना चाहते हैं ऐसी दो ग्रेट पर्सनैलिटी का जिनकी बदौलत आज हमें बोलने का मौका मिला है। दोस्त अनुराग सर के लिए जबरदस्त क्लैपिंग। और उसके बाद थैंक्स करना चाहते हैं दोस्त एक ऐसी ग्रेट पर्सनैलिटी का जिनके आइडिया, एक आइडिया की बदौलत दोस्त एक नहीं दो नहीं बल्कि लाखों लोगों की लाइफ में चेंज आया है, जिसके वो कोई और नहीं है दोस्त मिस्टर dewsoft के रचयिता मिस्टर ऋषि सर के लिए जबरदस्त क्लैपिंग। और आगे बढ़ना चाहते हैं दोस्त, थोड़ा सा अपने बारे में बताना चाहता हूँ। नाम सतनाम, बिलोंग करता हूँ बहुत ही खूबसूरत ये शहर संगरूर से। आज dewsoft में आने से पहले आपका दोस्त स्टडी के साथ साथ गेम खेलता था दोस्त। उस दौरान ये जबरदस्त आइडिया हमारे साथ शेयर हुआ और एक नहीं बल्कि बहुत बढ़िया तरीके से हम आगे बढ़ते जा रहे हैं। इसकी बदौलत दोस्त dewsoft ने बहुत कुछ, dewsoft में आने के बाद बहुत कुछ सीखने को मिला। तो आज का जो सेशन है दोस्त, मैं आपके लिए कहना चाहता हूँ वो एक ऐसा सेशन होने जा रहा है जो आपकी लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट आएगा, जिसकी बदौलत दोस्त आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ेंगे। जो जो सपने सोचे हैं वो हर एक को सच कर सकते हैं। और छतरी और पैराशूट तभी काम करते हैं जब वो खुले होते हैं। और आज हमने हमारा दिल और दिमाग खोलकर बैठना है। वो जो भी सेशन आज का एक समय का चलेगा उसमें आप बहुत कुछ सीख सकते हैं और बहुत सा लोगों की लाइफ में ट्रांसफॉर्म होगा। आज का जो सेशन है दोस्त वो एक ऐसी ग्रेट पर्सनैलिटी को सुनने जा रहे हैं जैसे dewsoft में डिसीजन लिया, जो आज लोग लाखों लोग सोचते हैं मैंने गवर्नमेंट जॉब करनी है। सर ने गवर्नमेंट जॉब को छोड़ा और फुल टाइम dewsoft करने का फैसला लिया। क्यों लिया, कैसे लिया, और आज एक नहीं दो नहीं बीस साल से सक्सेसफुली dewsoft में आगे बढ़ते जा रहे हैं। ऐसा सर ने क्या किया है, ऐसा सर ने क्यों डिसीजन लिया था और आज एक एक सपना पूरा करते जा रहे हैं। क्या आप सुनना चाहते हो ऐसी ग्रेट पर्सनैलिटी को?
यस, और आज हम ऐसी ग्रेट पर्सनैलिटी को इनवाइट करेंगे दोस्त, पर उनसे पहले मैं थोड़ा सा सर के बारे में बताना चाहता हूँ। सर ने जो जो सपना सोचा वो हर एक सपने को सच कर चुके हैं। कैसे किया है आज सर के जुबानी सुनेंगे हम, और उससे पहले हम सोच चाहते हैं सर की एक क्लिप आपके सामने आएगी और उसको हमने देखना है, और उसके बाद हम सर से जानेंगे भी कैसे हम dewsoft में हम भी आगे बढ़ सकते हैं, जैसे सर 20 साल में आगे बढ़ते जा रहे हैं। तो आपकी जबरदस्त क्लैपिंग के बीच सर की क्लिप।
कुछ पाने की हो आस आस, कोई अरमा हो जो खास खास आशाएं, हर कोशिश में हो बार बार, करे दरियाओं को आर पार आशाएं, तूफानों को चीर के मंजिलों को छीन ले, आशाएं खिले दिल की, उम्मीदें हंसे दिल की, अब मुश्किल नहीं कुछ भी, नहीं कुछ भी। आशाएं खिले दिल की, उम्मीदें हंसे दिल की, अब मुश्किल नहीं कुछ भी, नहीं कुछ भी।
First of all, very good morning, very, very good morning to all dewsoft champions.
Good morning Guruji.
और I hope कि आप सब अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे, सेहतमंद होंगे और पूरे जोर शोर से dewsoft कर रहे होंगे। सो, आज दोबारा से मौका मिला आपके रूबरू होने का और कांग्रेचुलेशन करना चाहता हूँ आज मिस्टर सतनाम जी को, जो पहली बार आज हमारे साथ होस्टिंग कर रहे हैं। और सबसे बड़ा thanks दो ऐसी पर्सनैलिटीज जिन्होंने ये कारवां रचा। सबसे पहले धन्यवाद देना चाहूँगा हमारे माननीय मिस्टर ऋषि सर जी का, जिनकी एक सोच के सदका हमारी ज़िंदगी बदली, हम सब की ज़िंदगी बदली। क्योंकि आज दुनिया में अमीर के पास अमीर बनने के बहुत सारे रास्ते हैं, लेकिन एक मीडियम वर्ग पर्सन के लिए आगे बढ़ना बहुत मुश्किल है। और thanks करता हूँ सर का कि उन्होंने एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया कि यहाँ पर चाहे कोई अमीर है, चाहे गरीब है, चाहे कोई गांव का रहने वाला है, चाहे शहर का रहने वाला है, चाहे वही चाहे कोई किसी स्टेट का है, चाहे पंजाब, हरियाणा, हिमाचल कहीं का भी है, चाहे हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, ईसाई है, चाहे कैसा भी है, जो भी इंसान अगर जिंदगी में वाकई आगे बढ़ना चाहता है, मेहनत करना चाहता है, उसके अंदर जुनून है, उसके ड्रीम है अपने लिए कुछ करने के, अपनी फैमिली के लिए कुछ करने के लिए, अगर उसके पास हिम्मत है कुछ करने की, तो सर ने एक अपॉर्चुनिटी उनको दी है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया कि यहाँ पर चल के वो हंड्रेड एंड टेन परसेंट कामयाब हो सकता है। और उसके बाद thanks करता हूँ मिस्टर अनुराग सर जी का, जो पूरे dewsoft को बांधे रखते हैं हमेशा। और ये जो एक डिसीजन उनका बहुत बढ़िया एफर्ट्स है ये, कि जिसमें हम हर हफ्ते सभी मिलजुल के एक दूसरे के साथ होते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त। और सबसे उसके बाद thanks करता हूँ पूरी की पूरी हमारी कोऑपरेटिव लाइंस का, अपनी पूरी की पूरी फूलों जैसी ऑर्गेनाइजेशन का, अपने चैंपियंस का, जिनकी वजह से आज B S Lubana यहाँ पर है। Let me introduce myself, थोड़ा सा अपने बारे में बताना चाहूँगा। नाम आप जानते हो B S Lubana, काम भी आप जानते हो dewsoft, बाकी आप सब जानते हो आन बान शान पहचान सब कुछ dewsoft.
जी सर।
और थोड़ा सा पीछे जाएं तो यह B S Lubana जो आज आप सबके रूबरू हो रहा है, ये पहले ऐसा नहीं था। अगर इसका बचपन देखा जाए तो we are one brother and five sisters in my family, और मैं सबसे छोटा हूँ, छोटा था। और बहुत अच्छा परिवार चल रहा था हमारा। फादर आर्मी में जॉब कर रहे थे, लेकिन कहते हैं कि होता वही है जो मंजूर खुदा होता है। एक हंसता खेलता परिवार जिसके पास बड़े बड़े सपने थे, बहुत सारी उम्मीदें थी, बहुत सारी प्लानिंग की आगे की था सारी की सारी, लेकिन वो सारी की सारी एक झटके में ख़त्म हो गई। जब ये लड़का साढ़े तीन साल का था, उस उस वक्त इसकी मदर का साया इसके सर से उठ गया। और परमात्मा किसी को ऐसा मौका ना दे, क्योंकि ये एक इतनी बड़ी कमी होती है माँ की कि ये जितना मर्जी पैसा खर्च कर लिया जाए, कुछ भी कर लिया जाए, लेकिन ये वाली कमी कभी पूरी नहीं हो सकती। तो मेरे परिवार ने मिलके बहुत कोशिश की कि चलो इस बच्चे को किसी ना किसी तरीके से वो कमी ना एहसास हो। मेरे फादर ने बहुत मुझे प्यार दिया। तकरीबन टेंथ क्लास तक मैं फादर के साथ ही सोया हूँ एक ही बिस्तरे में।
और उस वक्त फादर को जॉब छोड़ के घर आना पड़ा और बच्चों का बच्चों में रहना का एक ही तरीका था कि कोई ना कोई ऐसा काम किया जाए कि घर पे बैठे बैठे काम हो सके, और वो एक ही काम था, वो था खेती बाड़ी, एग्रीकल्चर। तो एग्रीकल्चर का काम शुरू किया। पूरे परिवार ने मिलकर बहुत मेहनत करी। मैं छोटा था लेकिन मैं देख तो सब कुछ रहा था। बहुत मेहनत करते था हमारा परिवार, सारे का सारा। मेरी सिस्टर मेहनत करती थी सारी की सारी, लेकिन फादर तो इतनी मेहनत करते थे कि सुबह पाँच बजे खेतों में होते थे और रात अंधेरा होने के बाद में घर पे आते थे। और मेरा हमेशा एक ही सपना होता था कि मैं कब बड़ा होकर के अपने फादर का हाथ बटाऊं काम में, कब मैं उनके सपने पूरे करूं। क्योंकि जब मैं देखता था गांव में तो जब फादर रात को आते थे तो उनके जो बिल्कुल उनके दोस्त थे वो चौक पर बैठ के गप्पे मार रहे होते थे, ताश खेल रहे होते थे, खा पी रहे होते थे। लेकिन मेरे फादर उस वक्त भी जब खेतों में आते थे तो बुरा हालत होता था। तो ऐसे में बहुत मन में तमन्नाएं थी, बहुत मन में उम्मीदें थी कि मैं जब, क्योंकि फादर का एक ही सपना होता था, मैं जब भी उनके पास जाता था ना कि मैं आपके साथ काम करवाता हूँ खेतों में, तो उनका एक ही सपना होता था कि बेटा तुम बस सिर्फ पढ़, सिर्फ और सिर्फ पढ़, क्योंकि तेरे पढ़ने के देना, सिर्फ पढ़ता जा, पढ़ता जा, पढ़ता जा और एक अच्छा नौकर बन। हमारा हर माँ बाप का, तकरीबन हमारा इंडिया का 80% से ज़्यादा माँ बाप का यही सपना होता है कि हमारा बेटा अच्छे से पढ़े और एक अच्छा नौकर बने, चाहे सरकार का बन जाए चाहे प्राइवेट किसी बंदे का बन जाए, लेकिन बने नौकर, अच्छा सा नौकर, बढ़िया नौकर बने। उसके लिए डिग्री बड़ी से बड़ी करवाई जाती है एक अच्छा नौकर बनने के लिए। तो उस टाइम इन चीज़ों का पता नहीं था, उन बातों का पता नहीं था, लेकिन चलो उनका सपना था, मेरा भी सपना बना वही। अपने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मैंने एम ए बी एड, उसके बाद post graduate diploma in personnel management, उसके बाद post graduate diploma in business management करने के बाद बहुत सारी उम्मीदें लेकर, बहुत सारी आशाएं लेकर कि अब मैं अपने फादर के सारे सपने पूरे करूंगा, अपने परिवार के सारे सपने पूरे करूंगा। और जब बाहर निकला तो मुझे लगता था कि शायद बाहर निकलते ही मुझे जॉब मिल जाएगी, लेकिन तकरीबन एक डेढ़ साल धक्के खाने के बाद कभी किसी कंपनी में, कभी किसी कंपनी में, कभी कोई टेस्ट, कभी बैंक का टेस्ट, कभी कुछ, कभी कुछ, बहुत कुछ किया। तो उसके बाद एट लास्ट डेढ़ साल के बाद मैंने अपना career as a private teacher शुरुआत की। तो उसके बाद आठ सौ रुपया प्रति महीने से शुरुआत की इस ज़िंदगी की। उस टाइम वही बड़ी खुशी थी, लेकिन ज़िंदगी का एक जो सबसे बड़ा सपना था उस वक्त भी, प्राइवेट जॉब तो पता था कि फॉर the time भी आएंगे, लेकिन सबसे मेरे ख्याल में उस वक्त का लास्ट ही सपना था अपने दिमाग में कि जब भी एक ही था मंजिल कि कब गवर्नमेंट जॉब मिलेगी, क्योंकि गवर्नमेंट के जॉब के आगे कुछ भी दिखाई नहीं देता था कि बस इसके आगे तो कुछ भी नहीं है, बस गवर्नमेंट जॉब ही करनी है, उसके आगे तो है ही कुछ नहीं, it is the last destination. But जब परमात्मा ने वो भी समय दिया, एक समय ऐसे भी आया जब वो दिन भी आया जब अखबार में नाम आया, उसके बाद जॉब मिली, बहुत खुश थे, बहुत खुश थे कि अब तो मैं पूरे परिवार के सपने पूरे करूंगा, सारे के सारे खुद के भी करूंगा। लेकिन चलो एक दो सपने पूरे किए, उसमें परिवार फादर का काम छुड़वाया, खेती बाड़ी का छोटे मोटे करे, लेकिन जैसे जैसे जॉब तो चल रही थी लेकिन साथ साथ खर्चे बढ़ रहे थे, शादी हो चुकी थी, बच्चे हो चुके थे। तो ऐसे में जैसा पहले थे तकरीबन जॉब करते करते एक दो साल, चार साल, सात साल हो चुके थे। सात साल में मैं अपने आप को वहीं का वहीं पा रहा था। तो मैं सोच रहा था, बार बार दिमाग में एक ही चीज आती थी कि यार मैं इतनी मेहनत करता हूँ, ये लोग जो हमारे रिश्तेदार हैं इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियां रखते हैं, इनके पास अच्छे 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 घर हैं, इनके बच्चे भी जो मांगते हैं इनके देते हैं इनके माँ बाप, लेकिन मैं इतना पढ़ा लिखा भी हूँ, इतनी मेहनत भी करता हूँ, जॉब भी करता हूँ, जॉब के साथ साथ ट्यूशन वर्क भी करता था, उसके साथ साथ जब टाइम मिलता था शाम को खेतों में भी काम करता था। मैं फिर भी अपने आप को पीछे समझता था कि मैं फिर सिर्फ और सिर्फ घर का गुजारा ही कर पा रहा हूँ, मैं अपने परिवार को एक अच्छा घर नहीं दे पा रहा, गाड़ी तो दूर की बात है, टू व्हीलर भी अच्छा नहीं दे पा रहा। तो मुझे बार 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 एक ही शिकायत रहती थी परमात्मा से कि परमात्मा एक बार मुझे कोई ना कोई रास्ता दे। तो उस टाइम मुझे एक किताब पढ़ने का मौका मिला, शायद आपने सभी ने पढ़ी होगी, यू कैन विन. बहुत किसी किसी तरह मिले, मुझे ऐसे ही मिली और दो चार पेज मैंने पढ़े। उस वक्त मेरे दिमाग में ये चीज़ हिली कि नहीं यार, मैं मेहनत तो कर रहा हूँ लेकिन मैं गलत ट्रैक पे मेहनत कर रहा हूँ, क्योंकि आज तक कोई भी व्यक्ति सिर्फ और सिर्फ हार्ड वर्किंग से अमीर नहीं हो पाया। मैं सिर्फ और सिर्फ हार्ड वर्क कर रहा हूँ, ये चीज़ मुझे समझ में आ रही थी, आ चुकी थी। क्योंकि अगर हार्ड वर्क से आदमी अमीर होता तो उस किताब में भी सारा कुछ दिया था कि आज रिक्शे वाला अमीर होता, आज एक जॉब करने वाला अमीर होता, आज एक लेबर करने वाला पर्सन अमीर होता, अगर सिर्फ और सिर्फ हार्ड वर्क से आदमी अमीर बनता। तो वो चीज़ें मेरे दिमाग में घर की कि वाकई में यार मैं मेहनत तो कर रहा हूँ लेकिन I am on the wrong track, मेरा ट्रैक सही नहीं है। तो मुझे किसी ना किसी ऐसे ट्रैक की जरूरत है यहाँ पर मैं हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क कर सकूं। मैं शरीर को तो यूज कर रहा हूं लेकिन मैं अपने दिमाग को यूज नहीं कर पा रहा। तो उसी रास्ते की तलाश थी। और कहते हैं कि जब आपके मन में कुछ करने की तमन्ना होती है, कुछ ना कुछ आप ढूंढते हो, तो परमात्मा किसी ना किसी तरीके से आपको कोई ना कोई रास्ता, कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी आपको जरूर देता है। तो वो समय आया, मुझे भी परमात्मा ने वो अपॉर्चुनिटी दी।
एक शख्सियत जिनको एक फरिश्ता मैं तो आज भी मानता हूं कि जिनको मेरे घर पे भेजा गया, और क्योंकि मैं इसलिए फरिश्ता मानता हूं क्योंकि मुझे इस काम के लिए मनाना इतना आसान नहीं था। I was purely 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 red light. और इससे dewsoft में आने से पहले तो मेरे पास अगर कोई आता भी था ना, पहली बात तो मैं सुनता ही नहीं था। अगर सुन अगर कोई आता था, कोई दस मिनट पंद्रह मिनट बैठ जाता था तो तकरीबन उसका मैं छुड़वा देता था, जो भी काम कर रहा था वो, जो भी कंपनी करता था मैं तकरीबन छुड़वा देता था उसकी। या नेगेटिव इतना कर देता था कि वो किसी काम करने के लायक रहता नहीं था। क्योंकि ऐसी ऐसी मेरे पास एग्जाम्पलें थी, ऐसी ऐसी बातें करनी थी कि बंदा सोचने पर मजबूर होता जाता था कि यार शायद ये सही बोल रहा है। और मुझे ये सिस्टम, मैं परमात्मा का thanks करता हूँ कि जब मुझे मिला, मुझे किसी तरीके से इस तरीके से मिला कि मुझे सुनना पड़ा। और उसके बाद उस शख्सियत का मैं thanks करना चाहूँगा मिस्टर सतीश अत्री जी, जिन्होंने इस सिस्टम की जानकारी दी और उसके बाद काफ़ी मशक्क़त करने के बाद मुझे ज्वाइन करवाया। और ज्वाइन करवाने के बाद भी जब भी कभी कदम डगमगाए तो आज तक उन्होंने बांध रखा। Thank you very much sir. और ज्वाइन करने के बाद भी, ज्वाइन तो कर लिया किसी न किसी तरीके से, बहुत मुश्किल से ज्वाइन किया, लेकिन ज्वाइन करने के बाद भी जब मार्केट में निकले तो मैं एक टीचर था और जो आदतें तो आदमी की वही होती है ना कि किसी को बुलाना नहीं अच्छे तरीके से, मैं नहीं किसी को बताऊंगा, सर को ही बोलना कि सर मेरी लेफ्ट राइट में बंदे लगा दो, मैं तो कुछ नहीं करूंगा। पहले से यही बातें बोलने के सर लेफ्ट में भी तुम लगाओ, राइट में भी तुम लगाओ। और सर ने बोला कि सर बोलते थे कि अगर मैंने ही लगाना है तो फिर मैं अपनी एंट्री डाल लेता हूँ, मैंने तेरी एंट्री क्यों डालनी, ठीक है। तो ऐसी ऐसी उम्मीदें थी क्योंकि मन नहीं करता था किसी को बोलने के लिए। चलो सर ऐसे ऐसे करते करते सर ने समझाया अच्छे से, एक दो मीटिंग्स देखने का मौका मिला, सेमिनार्स देखने का मौका मिला, यहाँ पर मुझे विजन क्लियर हुआ। उससे पहले मैं यही सोचता था कि ये सिर्फ और सिर्फ जो लोगों को कोई काम नहीं मिलता, ये शायद उन्हीं लोगों का काम है जिनको दूसरा कोई काम नहीं ना मिलता, ये सिर्फ वो लोग करते हैं जहाँ पार्ट टाइम जो सिर्फ कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा कमाने के लिए वो लोग करते हैं। लेकिन जब दो तीन सेमिनार देखे, वहां पर मैंने देखा कि यार लोग मैनेजर की जॉब छोड़ छोड़ करके इस काम को लगे हुए हैं, लोग डॉक्टर हैं जो अपना क्लिनिक बंद कर करके इस काम में लगे हुए हैं, जो अपने बड़े बड़े बिजनेस है, हैप्पी सर जैसे उनको होलसेल का बिजनेस बंद कर करके बैठे हुए हैं, फुल टाइम कर रहे हैं सारे के सारे। तो ऐसे जब मैं सात आठ दस एग्जाम्पल वहां पर देखता था तो उस टाइम मेरा विजन क्लियर हुआ कि नहीं यार, इस बिजनेस को अच्छे से देखने की जरूरत है, इसको वॉच करने की जरूरत है, इसको समझने की जरूरत है। तो जब मैंने इस सिस्टम को समझा, इसके बारे में बहुत स्टडी किया कि असल में ये बिजनेस है क्या, तब मुझे समझ में आया कि it is the best profession, कि यार ये तो एक बहुत जबरदस्त रास्ता है। और इस रास्ते पे तो अगर हर जो बड़ी बड़ी कंपनी है, सारे टाटा, बिरला, रिलायंस, अंबानी, अडानी, टाटा वाटा जो भी है, सारे के सारे एक ही फंडे के ऊपर तो काम कर रहे हैं कि ये सारे के सारे मैन पावर जनरेट कर रहे हैं, और वही चीज करने के बाद ये सब लोग अमीर बनते जा रहे हैं। और हम गलत ट्रैक पे सिर्फ सारी जिंदगी अकेले ही काम कर रहे हैं, अकेले ही दस घंटा बारह घंटा दस घंटा बारह घंटा, इससे आगे हम जा ही नहीं पा रहे। तो अगर हमने अपने वर्किंग आवर को बढ़ाना है तो it is the best profession. उस दिन से अच्छे से मेहनत करनी शुरू की और मेहनत करते करते जब लोगों के पास गए तो वो मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आपको पता ही है कि कितनी इज्जत करते हैं लोग, रिश्तेदार भी बहुत इज्जत करते हैं, कोई मना ही नहीं करता। जिसके पास जाते हैं झट से फॉर्म फिलअप कर देते हैं, झट से पेमेंट पकड़ा देते हैं। ऐसा ही होता है सभी के पास साथ। हैंड रेज कर सकते हैं, अगर नहीं है तो फिर <laughs> नहीं नहीं हैंड रेज किया अभी दो चार लोगों ने, मुझे पता है कि उनको ऐसा लगता है कि ठीक है होती ज्वाइनिंग है सही। आवाज मार मार के रिश्तेदार ज्वाइन होते हैं कि आ जाओ आ जाओ भाई आ जाओ, जल्दी आओ, मैं तो ढूंढ रहा था आपको, आप जल्दी नहीं आए हैं। तो मेरे पास भी कुछ ऐसा हुआ, बहुत सारे रिश्तेदारों ने बहुत रिस्पेक्ट की, दोस्तों ने बहुत रिस्पेक्ट की, ठीक कि बहुत अच्छे काम में आ गए हो आप, हाँ? ऐसा होता नहीं है। सभी ने खूब चांटे लगाए, खूब चांटे लगाए।
जी सर।
मैं तो पहले से डरा हुआ था ऐसी चीजों से, मैं तो पहले बड़ी मुश्किल से ज्वाइन हुआ था। और जब पांच सात रिश्तेदारों से मिले, दोस्तों से मिले, तो खूब वही चीजें कि यार हमारे जैसा व्यक्ति अनपढ़ हो वो तो फंस जाए ऐसे काम में, तुम कहाँ डिग्री लेते रहे हो, अरे दोनों मियाँ बीबी पढ़े लिखे, फिर भी ये अनपढ़ लोगों की बातों में आ गए आप, फिर भी फंस गए, पैसे दिए तो नहीं? मैं पैसे तो दे दिए, दे दिए, सारे दे दिए, सारे दे दिए। फिर सर के पास कि सर देखो किसी तरीके से अगर पैसे वापस हो सकते हैं तो चलो फिफ्टी फिफ्टी कर दो, आधे पैसे वापस करवा दो, सारे को तो सारे नहीं होंगे। सर ने बोला कंपनी में भेज दिया, मैं सर आधे दे दो वापस, कोई बात नहीं, हमसे नहीं होगा। लेकिन सर ने जो बातें उस टाइम मुझे समझाई कि यार देखो ये जिंदगी है, ये जिंदगी सिर्फ रिश्तेदारों और यारों दोस्तों के भरोसे पर नहीं चलती। जिंदगी में कोई भी काम करता है व्यक्ति, चाहे डॉक्टर बनता, वकील बनता, इंजीनियर बनता, कुछ भी बनता, तो कभी भी ये सोच के नहीं बनता कि जब मैं डॉक्टर बनूंगा मेरे दोस्त मेरे से इलाज करवाएंगे, जब मैं इंजीनियर बनूंगा मेरे घर रिश्तेदार मेरे से नक्शे बनवाएंगे, जब मैं लॉयर बनूंगा तो मेरे दोस्त मेरे रिश्तेदार मेरे से केस लड़वाएंगे।
जी सर।
ऐसा कभी कुछ नहीं होता। हर व्यक्ति अगर जिंदगी में कामयाब होना तो वही व्यक्ति हो सकता है जिसको अपने ऊपर विश्वास होता है, जो अपने कंधों के कंधों के ऊपर विश्वास करता है।
और आपने भी कभी अगर शुरुआत की है तो आपने इन चीजों को छोड़ देना है, रिश्तेदारों को छोड़ना। हाँ, हमारा आपका फर्ज है, जरूर बताओ एक बार, लेकिन जो करता है उसको साथ में लो, जो नहीं करता उसको छोड़ते जाओ। तो फिर पॉजिटिव होकर लगे इस सिस्टम में। लेकिन जो मेरा पहला सफर था, पहले पाँच साल का सफर था मेरा, वो बहुत, आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि मेरा जो फर्स्ट माइल कंप्लीट हुआ था वो एक साल में हुआ था। आवाज आ रही मेरी? हेलो, आ रही आवाज?
यस सर।
नेट नेटवर्क की शायद प्रॉब्लम आ रही है।
हाँ जी सर, यस जी सर।
तो मेरा फर्स्ट माइल जो पूरा पूरा हुआ था वो एक साल में हुआ था, और वो इसलिए मुझे याद है क्योंकि उस टाइम dewsoft में रिन्यूअल होती थी, साल के बाद दोबारा पैसे देने पड़ते थे। और मुझे आज भी वो दिन याद है कि मैं वो लास्ट वाला दस हजार का चेक होता था, मैं बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहा था कि एक साल के बाद तो आ रहा था वो लास्ट स्टेप वाला चेक दस हजार का। लेकिन जब आया तो मैं देखता रह गया, दस हजार में से मुझे चौंतीस सौ रुपया आया, थर्टी फोर हंड्रेड आए। मैं देखता रहा, नीचे लिखा था एक लाइन, अनुराग सर ने लिखी थी कि your renewal has been deducted. उस टाइम मैं माथे पे हाथ रखा, यार इतनी देर के बाद आया तो पूरा तो आ जाता भैया। और इससे भी बड़ी खुशकिस्मती थी कि उसके नेक्स्ट वीक ही रिन्यूअल बंद हो गई। मैं चेक को देख रहा था कि भैया एक हफ्ता और लेट हो जाता तो कम से कम पूरा तो आता। तो एक साल में एक माइल मेरा पूरा पूरा हुआ। स्पीड आप अंदाजा लगा सकते हो कि कितनी फास्ट होगी स्पीड मेरी है। और उसके बाद तकरीबन दूसरे साल में मेरे पांच माइल हुए, चार साल के बाद पच्चीस माइल। कहने का मतलब पहले चार पांच साल मेरे जो थे वो बहुत स्लो थे, बहुत स्पीड स्लो थी। उसकी कुछ वजह थी, उसके कुछ रीजन थे जो मैं आपके साथ जरूर शेयर करना चाहूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि जो मेरे पाँच साल बर्बाद हुए उस टाइम, जो मेरे पाँच साल का नुकसान हुआ उस वक्त, मैं पाँच साल में बहुत दूर तक पहुंच सकता था, लेकिन पाँच साल में अगर मैं पच्चीस माइल तक बैठा रहा तो उसके पीछे dewsoft का कसूर नहीं था, मेरी अपलाइनों का कसूर नहीं था, कसूर सिर्फ और सिर्फ किसका था, मेरा था।
जी सर।
कुछ रीजन थे जो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। पहला रीजन था कि मेरे हालात इतने बदतर नहीं थे। हालात इसलिए बदतर नहीं क्योंकि हालात ऐसी चीज होती है, क्योंकि जॉब चल रही थी तो जॉब के लिए एक चीज बहुत फेमस है कहावत कि जॉब एक ऐसी चीज है जो भूखा मरने नहीं देती और अमीर बनने नहीं देती। क्योंकि हालात ठीक हो तो फिर तो आदमी काम नहीं करता अच्छे से। तो मेरे हालात इतने मीडियम थे, ना तो बहुत बदतर थे ना बहुत बढ़िया थे। तो एक ही मन में था कि चलो हो जाएगा तो ठीक है, नहीं होगा तो कोई बात नहीं, हो जाएगा तो ठीक है, नहीं होगा तो कोई बात नहीं। तो वो हालात जो थे उसकी वजह से बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करते थे, अपनी कंफर्ट जोन नहीं छोड़ते थे, घर से बाहर निकलते नहीं थे, नाइट स्टे नहीं करते थे।
दूसरों को हेजिटेशन करते थे बताने में। तो सबसे बड़ी बाधा जो मेरे बनी वो चीज़ उसके लिए मेरे हालात बने कि हालात अच्छे होने से भी कई बार आदमी पीछे रह जाता। दूसरी चीज़, हालातों की वजह से मैं लर्निंग फेज में नहीं था, सीखता नहीं था, क्योंकि मुझे था कि मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ, एम ए बी एड किया हुआ, diploma post graduate business management किया, पर्सनल मैनेजमेंट किया, ये मुझे क्या बताएंगे सारे के सारे, ये कोई किसी ने कोई ग्रेजुएट है, कोई प्लस टू है, कुछ, ये मुझे क्या बताएंगे। तो मुझे सब कुछ आता, मुझे लगता था ये मुझे उल्लू बनाने के लिए सब कुछ बोलते हैं कि सर सर बोलते थे कि हमारी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ होंगी, हमारे बड़े बड़े घर होंगे, हम वर्ल्ड टूर पे जाया करेंगे एक साथ, देखना कितना मजा आया करेगा, आठ आठ दस दस फैमिलीज होके जाया करेंगे। सर के सामने बैठे रहना, उसके बाद सर ने जाना, उसके बाद हम घर पे बैठना कि सर मूर्ख बना रहे थे, उल्लू बना रहे थे, ऐसा थोड़ी कुछ होगा, ठीक है आठ दस हजार रुपया आ जाएगा एक्स्ट्रा, इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं होने वाला। तो अपने आप को बहुत समझदार समझता था मैं कि मेरे से समझदार है ही कोई नहीं, मैं ही समझदार हूँ सारे का सारा। तो जब भी सर समझा सीखने की को, कोशिश नहीं करते थे, कोई मीटिंग आती थी तब भी बहाने बनाते थे, कोई सेमिनार आते थे तब भी बहाने बनाते थे। मुझे आज भी एक सेमिनार याद है कि उस टाइम dewsoft के सेमिनार में टिकट नहीं होती थी। तो संजीव जी स्पॉटलाइट नहीं मेरे ख्याल आ रही, उसको देखना जाओ। तो एक हमारा जालंधर में सेमिनार था, सेमिनार पे हम एक गाड़ी समूह लेके गए, वहां पर तकरीबन दस लोग थे हमारे साथ। और जब हम वहां पर गए तो वहां पर बीस रुपया टिकट पहली बार लगी हमारे सेमिनार की। तो मुझे आज भी वो दिन याद है कि हम वापस गाड़ी में बैठ गए और सर के साथ झगड़ने लगे कि सर आपने बताया नहीं था गुरदासपुर शहर में बताते पहले फिर हम जाते, ठीक है, आपने बताया नहीं था इसलिए आपने धोखा किया हमारे साथ, हम टिकट नहीं खर्चेंगे, हम वापस जाएंगे। विजन का आप अंदाजा लगा सकते हो, बीस रुपया टिकट एक व्यक्ति थी, थी लेकिन मुझे यही था कि मैं घर से पहले किराया दे के आया हूँ, गाड़ी का दे के आया हूँ, अगर मैंने यहाँ पर टिकट भी खर्चनी है तो फिर क्या फायदा dewsoft का। सीखने के लिए बीस रुपया टिकट खर्चने के लिए हम राजी नहीं थे। तो उस टाइम मुझे आज भी याद है कि सतीश सर ने हमारी दस की दस टिकटें अपने आप खरीदी, हमें सेमिनार दिखाया। तो कहने का मतलब कि उनको भी लगता था कि यार इसको जरूरत कम है, मैं सीखने में ज़्यादा इंटरेस्ट लेता ही नहीं था, था मीटिंग सेमिनार सभी को अवॉइड करता था, इसलिए उस चीज़ का मुझे खामियाजा भुगतना पड़ा, नुकसान भुगतना पड़ा मुझे उस चीज़ का। और उसके बाद ईगो थी मन में, ईगो बड़ी रखता था मैं अपने आप में कि मुझे ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है मैं अपने हिसाब से काम करूंगा, मैं आपके हिसाब से नहीं चलूँगा, मेरा जब मन करेगा मैं शाम को चाहूँगा शाम को काम करूँगा, हफ्ते में एक दिन करूँगा या दो दिन करूँगा। बहुत सारे समझाते थे सारी की सारी अपलाइंस कि सर ऐसे नहीं काम करो, आप अच्छा कर सकते हो, आप अपना नुकसान कर रहे हो, आप अपना टाइम बर्बाद कर रहे हो। मैं कोई बात नहीं यार, मेरा हो रहा, आपको क्या तकलीफ है, मैं अपने हिसाब से ही करूँगा। तो ईगो नहीं छोड़ते थे। और जो सबसे बड़ी बाधा थी ना उस वक्त मेरे सामने कि मैं अपने आप में ड्यू सॉफ्टियन होने का प्राउड फील नहीं करता था।
नेटवर्कर होने का प्राउड फील नहीं करता था। मैं हमेशा इस चीज को नीचा समझता था कि यार मैं किसी को बताने में शर्म महसूस करता था। ये मेरी सबसे बड़ी बाधा थी उस वक्त की। ये मुझे आज समझ आता उस चीज का, बहुत देर बाद समझ में आया, क्योंकि मुझे एक ही चीज, क्योंकि मैं खुद खुद उस चीज के ऊपर विश्वास नहीं था, मुझे नेटवर्किंग के ऊपर विश्वास नहीं था, dewsoft के ऊपर इतना विश्वास नहीं था, क्योंकि उस टाइम इतनी पिक्चरें सामने नहीं थी। अभी उस टाइम कोई ज्यादा बड़े बड़े एक दो लोग ही थे जो जिन्होंने तकरीबन जो स्टार एम्बेसडर बने थे, उस बाकी सब के सब नीचे थे, तो इतनी ज्यादा बहुत दिखाने वाली चीजें नहीं थी। तो मन में कहीं ना कहीं वो विश्वास नहीं था, ना अपने ऊपर था ना कंपनी के ऊपर था विश्वास था कि यार पता नहीं साल के बाद भागेगी, दो साल के बाद भागेगी, भागना तो उसने है ही है, कंपनी तो भागेगी भागेगी, पैसे इकट्ठे करके सभी कंपनियां भाग जाती, ये भी भागेगी। तो जब भी किसी के पास, जब यही था कि जब अगर मेरे ही मन में खोट है, मैं ही अपने मन में चोर हूं, मुझे ही समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या कर रहा हूं, मैं कितने मन से कर रहा हूं, वो चीज मुझे मेरे अंदर फीलिंग ही नहीं थी वो प्राउड वाली कि मैं किसी को बिल्कुल मान से बोल सकूं यार मैं dewsoft हूं, ठीक है, मेरे अंदर वो भावना ही नहीं बनती थी। क्यों? क्योंकि मैं यही सोचता था कि अगर कोई रिश्तेदार है तो नहीं यार इसको नहीं ज्वाइन करवाना, ये बाद में दो चार रिश्तेदारों के सामने मेरी बेइज्जती करेगा अगर इसका नहीं चला तो। अगर कोई गरीब व्यक्ति मुझे सामने नजर आता था ना तो मुझे लगता था वो तैयार भी होता था सब कुछ, लेकिन अगर थोड़ा सा भी वो बोल देता था यार मुझे पैसे की दिक्कत है, चलो मैं देखता हूँ किसी न किसी तरीके से जुगाड़ करता हूँ, तो मुझे लगता था कि नहीं यार इसके पैसे नहीं लगवाने, कल को अगर नहीं चला तो ये मुझे बद दुआएं देगा, चलना तो उसका है नहीं है, ठीक है, मैं इसके पैसे फंसा रहा हूँ, कल को मुझे बद दुआएं देता रहेगा, मैंने इसको भी ज्वाइन नहीं करवाना। तो जो वैसे थोड़े से ऊपर रेंज वाले होते थे उनके पास वैसे नहीं जाते थे। तो कहने का मतलब कि कॉन्टैक्टिंग ही मेरी बहुत कम होती थी उस चीज की वजह से। जितना खुल के मैं कर सकता था मैं उससे अपनी कैपेसिटी से तकरीबन बीस परसेंट उसका हिस्सा मैं यूज करता था। सिर्फ और सिर्फ ना किस चीज की कमी थी कि मुझे उस चीज का प्राउड नहीं था कि मैं नेटवर्कर हूँ, नेटवर्कर एक अच्छी चीज है, मैं dewsoft में हूँ, dewsoft अच्छी प्लेटफॉर्म है जिस इतना कुछ दे रही है हमें, इतने पैसों में छियासठ छियासठ सौ रुपये उस टाइम लगता था कि इतने में सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड में इतना कुछ दे रही है, एनसाइक्लोपीडिया दे रही है, ये दे रही है, वो दे रही है, बहुत कुछ था उस वक्त। लेकिन वो चीजें मुझे ऐसे लगती थी कि यार किसी के पास लैपटॉप तो है नहीं, कंप्यूटर तो है नहीं, पैसे ऐसे ही ले रहे हैं किसी से, किसी के काम का तो है नहीं ये चीजें। तो बहुत सारी ऐसी चीजें थी जो मुझे प्राउड फील नहीं करने देती थी मुझे, जिसकी वजह से मैं अपने हंड्रेड परसेंट मन से काम ही नहीं कर पाता था। तो ये पांच साल तकरीबन मेरे ऐसे बर्बाद हुए। पांच साल मैंने समझ लीजिए कुछ नहीं किया, बहुत कम किया। लेकिन जब पच्चीस माइल पूरे होने के बाद आप मेरा ग्राफ देखोगे तो पच्चीस माइल के बाद पचास माइल, पच्चीस माइल को तकरीबन पांच साल लगे, पचास माइल करते करते मुझे पांच महीने नहीं लगे।
क्योंकि उस वक्त के बाद मुझे वो चीज जो फीलिंग मैं चाहता था मुझे आनी शुरू हो गई। 25 माइल का जब सेलिब्रेशन हुई, थोड़ा सा मन बड़ा हुआ कि नहीं यार इसमें सिर्फ सिर्फ पैसा नहीं है, इसमें तो मान सम्मान बहुत है। जब स्टेज पे फूल वगैरह पड़े, सब कुछ पड़ा, तो बहुत अच्छा लगा कि यार इतने लोग मुझे सुनने आए हुए हैं, बैठे हुए हैं सामने, डेढ़ हजार की गैदरिंग है, तो इतने लोग मुझे सुनने बैठे हैं। जब स्टेज पे बोला तो उस टाइम से थोड़ी सी अलग पहचान महसूस होनी शुरू हो गई। उसके बाद फोर व्हीलर लिया, फोर व्हीलर लिया, थोड़ा सा वर्किंग स्ट्रेटजी में फर्क पड़ा, तो प्राउड आना शुरू हो गया, थोड़ा सा अपने आप को गर्व महसूस होने लग गया थोड़ा सा कि यार मैं सही प्लेटफॉर्म पे हूँ। क्योंकि जो मेरे साथ वाले थे, जो मेरे टीचर थे, मेरे रिश्तेदार थे, जो मुझे पहले मजाक करते थे, जब पहला फोर व्हीलर लिया तो थोड़ा थोड़ा उनकी जुबान जो बंद होना शुरू हो गया था। उनको लगना लग गया था कि यार ये बंदा अभी पीछे हटने वाला नहीं है। पहले तो वो वेट कर रहे थे कि कब इसकी कोठी बिकती है, कब इसका घर बिकता है, ये बिकेगा, इसका घर भी बिकेगा, इसकी जमीन भी बिकेगी, जिसका हमें पड़ गया ना इसका सब कुछ बिकेगा। लेकिन जब परमात्मा ने वो 25 से 50 माइल किया, वो सफर एक ऐसा 50 माइल के बाद मेरा शुरुआत हुई फिर, तो उसके बाद असली dewsoft में प्राउड मैंने महसूस किया जब मान सम्मान मिलना शुरू हुआ, जब स्टेज पे अपने स्किल्स को निखारा मैंने, स्किल्स के ऊपर जब, क्योंकि दो चार लोगों के सामने बोलना मुश्किल हो जाता है, जब हजार हजार की स्टेज के ऊपर बोलना तो एक अलग ही आपके अपने अंदर आपके जो प्राउड फील होता है कि यार मुझे इतने लोग सुन रहे हैं। फिर कुछ लोगों ने मेंटर मानना शुरू किया, बहुत हर जगह मान सम्मान मिलना शुरू हो गया। और उसके बाद जब पूरे का पूरा मान सम्मान मिला, हर चीज से मिली, और जो चीजें अपलाइन बोलती थी कि ये मिलेगा वो मिलेगा, वो सब कुछ पूरा होना शुरू हुआ, वो सब कुछ मिलना शुरू हुआ। और उसके बाद फिर पूरे हंड्रेड परसेंट मन से उससे लेके आज तक चले हुए हैं, चाहे रास्ते में जितनी भी मुश्किलें हैं, क्योंकि मुश्किलें तो हर काम में होती हैं। मैं बार बार हर स्टेज पे बोलता हूँ कि जो काम सही होता है वो आसान नहीं होता, और जो आसान होता है वो सही नहीं होता। तो कहते हैं कि अगर मंजिल खूबसूरत हो तो रास्ते की कभी परवाह नहीं करनी चाहिए, और रास्ता खूबसूरत है तो मंजिल जरूर देख लेनी चाहिए। तो मंजिल मुझे दिखाई दे चुकी थी उस टाइम तक कि अभी साफ दिखाई दे रहा था कि आने वाला फ्यूचर मेरा कैसा है। जो चीजें मैं जिंदगी में चाहता था, जो बातें मैं जिंदगी में चाहता था, वो सारी की सारी मुझे मिल रही थी कि dewsoft ने dewsoft ने बहुत कुछ दे दिया। dewsoft में प्राउड फील करने वाली सारी बातें हैं। आज भी आपको सभी को प्राउड फील होना चाहिए dewsoft के ऊपर, क्योंकि हमारे मन में कई बार होता है कि हम दस हजार ग्यारह हजार ले रहे हैं तो उसमें ये है वो है। ग्यारह हजार में आजकल क्या आता है, एक गोल गप्पे की रेडी नहीं लगती, एक जूस की रेडी नहीं लगती, बैंक में जमा करवा दोगे तो क्या मिलेगा उससे। लेकिन ग्यारह हजार रुपया दे करके हम उसको बहुत कुछ दे रहे हैं।
उसको कंप्यूटर एजुकेशन दे रहे हैं, उसको एजुकेशन का पूरे का पूरा पैकेज दे रहे हो, ऑनलाइन पैकेज दे रहे हो, उसके साथ साथ हम उसकी सारी स्किल डेवलपमेंट करते हैं। ये किसी से पूछने की जरूरत थोड़ी है। आप खुद जो एक साल से लगा हुआ है, शीशे में जाकर के खड़े होकर के अपने आप को देखो पहले कि dewsoft ने आपको कुछ दिया, आप में कुछ चेंज आई है, आप जैसे एक साल पहले थी, पहले था वैसे ही हो, आपके बोलने कम्युनिकेशन स्किल में कम है, कोई इंप्रूवमेंट है, आपकी प्रेजेंटेशन स्किल में कोई इंप्रूवमेंट है, आपकी लीडरशिप स्किल में कोई इंप्रूवमेंट है, आपकी डिसीजन मेकिंग में स्किल में कोई है इंप्रूवमेंट है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल में कोई इंप्रूवमेंट है, आपके अंदर कुछ इंसानियत जागी है। एक साल अगर आप ज्वाइन किए हुए ना, छह महीने भी हो तो, तो भी शीशे में खड़े होकर देखो, अगर जवाब हाँ में आता है कि वाकई dewsoft मेरी मेरी जिंदगी में बहुत सारी चेंजेस की है, dewsoft मुझे बहुत कुछ दे रही है, और ग्यारह हजार तो क्या ग्यारह लाख रुपए में भी ऐसी चीजें नहीं मिलती, क्योंकि वो प्रैक्टिकली जो नॉलेज dewsoft देती है ना, वो थ्योरेटिकली कहीं पर भी नहीं मिल सकता। लोग बहुत सारी कोचिंग लेते हैं, दस हजार पंद्रह हजार एक एक महीने का दे रहे हैं स्किल्स सीखने के लिए, क्योंकि आज हर जगह स्किल्स की जरूरत है। चाहे आप कहीं पर भी इंटरव्यू देना चाहते हो, चाहे आप जॉब के लिए कर रहे हो, चाहे आप दुकानदार हो, चाहे आप डॉक्टर हो, चाहे आप वकील हो, चाहे कहीं पर भी हो, ये सारे के सारे स्किल्स जो मैंने आपको बताया, चाहे वो कम्युनिकेशन स्किल्स हो, चाहे वो डील करने का स्किल हो, चाहे वो कोई भी स्किल, जितने मैंने बोले सारे के सारे स्किल्स हर जगह काम आते हैं।
जी सर।
और dewsoft के लिए तो एक खासियत वैसे भी है कि dewsoft को वैसे भी लीडर प्रोड्यूसिंग फैक्ट्री माना जाता है कि यह लीडर प्रोड्यूस करने वाली फैक्ट्री है। ये खिताब किसी दूसरी कंपनी को नहीं मिला, ये सिर्फ और सिर्फ dewsoft को मिला हुआ। तो dewsoft बहुत कुछ देती है हमें। आप इसको सिर्फ खुद के ऊपर प्राउड होना चाहिए और दिखाने में हिम्मत होनी चाहिए कि यार ग्यारह हजार में हम क्या क्या दे रहे हैं dewsoft में। और पहले तो इतनी सिर्फ चीजें थी जो मैंने बोल रहा था कि सारे के सारे एनसाइक्लोपीडिया है, टेस्टिंग सेंटर है, सभी को पता आपको प्लान देते हो आप सारे के सारे, ठीक है। लेकिन अभी तो ऋषि सर ने एक बहुत बड़ा जबरदस्त काम किया। पहले दो चार महीने मैंने भी उस चीज को यूज नहीं किया, लेकिन आज मैंने उस चीज को यूज करना शुरू किया ड्यू वाइटल को, और बहुत वो बहुत बढ़िया चीज है। और मैं चाहता हूं कि उसके लिए मैं थोड़ा सा, अपनी बेटी है, डॉक्टर है, तो वो भी इस चीज को बहुत लाइक करती है, तो मैं चाहता हूं कि दो मिनट उसको बुलाता हूं कि उसके बारे में वो आपको थोड़ा सा बताएगी, उसके बाद मैं फिर दोबारा मिलता हूं आपको। आइए बेटा हरमन बेटा।
Very good morning to all of you. This is Dr. Harman Lubana. I'm dental surgeon by profession and also a certified dietitian as well. So today we will be talking about a very important topic for each one of us that is really important for each one of us, that is our health. So आज हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिसकी इम्पोर्टेंस को हमने एनालाइज करा, रियलाइज करा after having COVID pandemic face करने के बाद। The importance of having good immunity, healthy mind, sound body, and to be physically fit, right? So, but in today's fast-paced world, आज हम सभी अपने काम को लेकर इतना बिजी है that we are neglecting our main, our nutrition part. And हमारी जो न्यूट्रिशन है, it is a prime, it is a major factor in determining our health. अगर मैं आज के टाइम को प्रीवियस टाइम के साथ कंपेयर करूं तो जो प्रीवियस टाइम के जो लोग हुआ करते थे, they are more physically active, उनका फिजिकल काम ज्यादा हुआ करता था compare to their mental work. Plus जो वो डाइट्स कंज्यूम करते थे, they were also free from preservatives, वो प्योर डाइट्स लिया करते थे, उनमें किसी भी तरह के pesticides, fertiliser, sprays and all बिल्कुल भी यूज नहीं होते थे। इसीलिए उस टाइम पे जो डिसीजेस थी, जो इलनेसेस थी, वो काफी कम थी compare to now. In today's era of modernization, आज का जो हमारा लाइफस्टाइल है वो काफी चेंज हो चुका है। It's more sedentary compare to physical. आज हमारा मेंटल वर्क ज्यादा है compare to our physical work, because in this online world हम सभी अपने mobile phone, gadgets, laptops and all इनमें इसमें इतने इन्वॉल्व रहते हैं कि हमारा मेंटल वर्क तो काफी इंक्रीज हो गया है, बट हमारा जो फिजिकल वर्क था वो काफी कम हो गया है। सो, एक जो मेन जो रीजन है that is our sedentary lifestyle, and second जो डाइट्स हम कंज्यूम कर रहे हैं, जितने भी जो प्रोडक्ट्स, जो पैक्ड स्टफ आते हैं आजकल, उस पर बहुत सारे प्रिजर्वेटिव्स होते हैं, रिफाइंड शुगर्स, रिफाइंड कार्ब्स, उसमें इवन जिस क्रॉप से वो बन के आते हैं उन उनमें भी काफी सारे पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स, स्प्रेज, हार्मफुल, ये सारी चीजें ऐड किया ऐड होती है। सो, जो भी जो भी एडल्ट्रेटेड प्रोडक्ट्स हम आजकल ले रहे हैं, प्लस सिडेंट्री लाइफस्टाइल जो हमारा है, इसके कारण our youth, each one of us are facing some of the major serious health related issues these days, right? अगर मैं अपनी एक human body on an average एक ह्यूमन बीइंग की जो डेली डाइटरी रिक्वायरमेंट की बात करूं, तो एक ह्यूमन बॉडी को अच्छे तरीके से फंक्शनिंग करने के लिए मिनिमम 25% ऑफ प्रोटीन्स चाहिए होता है, 40% कार्ब्स चाहिए होता है एंड 35% फैट्स चाहिए होता है। इसके अलावा we need some of the dietary fibers, plenty of fluids, micronutrients such as vitamins, minerals. These are the things that we are required for, means ये, ये हमें डे टू डे बेसिस पे डेली ये ह्यूमन बॉडी की रिक्वायरमेंट्स है। बट अगेन ये जो फास्ट पेस वर्ल्ड है ना, इसमें हम ये बेसिक नीड जो होती है हमारी ह्यूमन बॉडी की, इसको भी पूरा नहीं कर पा रहे हैं। सो, Taking into consideration all of these things, our company had launched one year back. Last year हमारी कंपनी ने एक बहुत ही ब्यूटीफुल प्रोडक्ट को लॉन्च करा था that was named as Dew Vita. And personally अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूं तो I had been using this product since past one year daily in the morning time and I am amazed with the results. जो मेरे को खुद में जो डिफरेंस फील हुआ है that is increase in my energy levels. मेरे को अपने एनर्जी लेवल्स काफी ज्यादा इम्प्रूवमेंट फील हुई है आफ्टर कंज्यूमिंग ड्यू वीटा। उसका जो मेन रीजन है, रीजन ये है कि Dew Vita it has been manufactured, it has been prepared in such a way so that we can met our day-to-day, our daily needs. It contains all those essential micronutrients. इसमें सारे वो vitamins, minerals, proteins, carb, fats जो हमें day to day basis, जो हमारी daily requirements होती है human body की, वो सारी एक adequate quantity में डाली गई है, right? So I think uh, this is the easiest way that we can do. हमें एंड द बेस्ट पार्ट जो मेरे को ड्यू वीटा की लगी है कि इसकी मैन्युफैक्चरिंग पार्ट, ये कंप्लीटली हर्बल है, नेचुरल है, इसमें किसी भी तरह के कोई भी केमिकल वगैरह बिल्कुल भी यूज नहीं हुए। So it is safe for all those. हमारी फैमिली में एक छोटा बच्चा हो या कोई भी ओल्ड एज पर्सन हो, everybody can consume it. Even a pregnant lady can also consume it. It is completely safe and इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। All you need to, to do is to have two scoops in the morning and two in the evening. You can consume it with a lukewarm water के साथ ले सकते हो आप, और even milk के साथ भी ले सकते हो अगर आप workout वगैरह करते हो। पर्सनली मैं मैं as a pre workout इसको यूज करती हूँ एंड आई थिंक ये सबसे एक आसान मेथड है अपनी एक न्यूट्रिशन को मेंटेन करने के लिए। So I think this much we can do. And being a doctor, I would like to advise you all to add Dew Vita into your family, and um, each family member should consume it so that you can maintain it is good for your well-being and your family's well-being. All right, thank you.
अपने चलो एक एज ए डॉक्टर उसने सारा कुछ आपको बताया हरमन, डॉक्टर हरमन ने, कि वाकई में मैं मैंने भी ये चीज़ रियलाइज की थी कि पहले मैं भी नहीं लेता था, मैंने बोला सोचता था कि नहीं, फिर उसके बाद जब लेना शुरू किया तो मुझे बहुत बढ़िया रिजल्ट इस चीज़ के मिले।
जी सर,
तो ओवरऑल मिला के देखा जाए तो ग्यारह हजार कुछ भी नहीं होता। हमें एक प्राउड फील होना चाहिए इस चीज़ के ऊपर कि हम उतनी थोड़ी सी चीज़ में हम इतना बड़ा, इतना बड़ा जो पैकेज हमें मिल रहा है।
राइट गुरुजी।
तो जब तक हमारे अंदर वो प्राउड नहीं ना आएगा, हम खुल के किसी को बता नहीं सकते, हम खुल के किसी को किसी से बोल नहीं सकते।
कि we are in the best profession. So पहले तो सबसे इस चीज को अपने अंदर से निकालना है। जो मैंने पाँच साल तक छह साल तक बांधे रखी, उस चीज को आप जितने जल्दी निकाल दोगे, सबसे बड़ी चीज यही है। जब तक आपको प्राउड फील नहीं होगा अपने बिजनेस के ऊपर, dewsoft के ऊपर, तब तक आप अपने मन से पूरे से काम कर ही नहीं सकते और तब तक आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट भी नहीं मिलेंगे। आजमा करके देख लेना बेशक, चाहे जितना मर्जी अच्छे से प्लान कर लेना आपने, जितना मर्जी अच्छे से फॉलो अप कर लेना आपने, जब तक आपके अंदर से आवाज नहीं आएगी ना कि मैं एक जबरदस्त काम में कर रहा हूं, मैं dewsoft हूं, मैं प्राउडली अपने आप को आप महसूस करोगे, तब आपको रिजल्ट हंड्रेड गुना ज्यादा बड़े बढ़िया मिलेंगे। और अगर आप आधे मन से, अगर आपके दिमाग में यही चल रहा है कि इसके ये दो एंट्री आ जाए ना तो मेरा चेक बन जाएगा, ये लीडर आ जाए ना तो फिर ये हो जाएगा, ठीक है, ये एक एंट्री आ जाए मेरी इधर एक कम पड़ रही है इस हफ्ते के चेक बनाने में, अगर ऐसी छोटी छोटी चीजों में लगे रहोगे तो फिर इतना बड़ा प्लेटफॉर्म तैयार नहीं कर सकते।
राइट गुरुजी।
और विश्वास बनाने के लिए कोई समय था उस वक्त, जो हमारा समय था उस वक्त तो चलो विश्वास की कमी थी कि चलो कोई दिखाने के लिए कुछ नहीं था। आज तो एग्जाम्पलों से भरा पड़ा आपका पूरा इंडिया, हर स्टेट, कहीं पर भी जाओ, पंजाब में जाओ, पंजाब में हमारे जैसे कितने लोग हैं, ठीक है, मैं मैं खड़ा हूँ, अतरी अतरी क्रिएशंस है, हैप्पी सर है, जितेंद्र वर्मा जी है, ठीक है, बहुत सारे लीडर्स हैं। अगर यूपी की बात कर रहे हैं तो संजीव जी बैठे हैं, हमारी बेटी ऐना बैठी है। मध्य प्रदेश में चले जाएं तो हमारे संजय सर जी बैठे हुए हैं, और बिहार में चले जाएं तो क्या बात है, वहां पर तो हाँ कुमार मनीष जी बैठे हैं, हमारे जबरदस्त चिंटू जी बैठे हैं, ठीक है, राणा विजय जी बैठे हैं, हमारे बहुत जबरदस्त सारे के सारे लीडर वहां पर बैठे हैं। तो दिखाने के लिए बहुत कुछ है, जिस भी स्टेट में चाहो, क्योंकि किस कोई भी काम को अगर एक भी व्यक्ति ने किया तो उसको कोई भी व्यक्ति दूसरा कर सकता है, सिर्फ उसके नक्शे कदमों पर चलने की जरूरत होती है। तो यहाँ पर तो एक तो नहीं, पता नहीं हजारों लोग इतने कामयाबियां ले चुके हैं, और लीडर बन बन के कई तो दूसरी जगह दूसरी जगह दूसरे प्लेटफॉर्म पे जा करके बड़ा बड़ा काम कर रहे हैं, लेकिन प्रोडक्शन तो यहाँ की है, मैन्युफैक्चरिंग तो यहाँ यहाँ की है, dewsoft की मैन्युफैक्चरिंग है। तो आपको इस चीज के ऊपर प्राउड जितना जल्दी फील करना शुरू कर दोगे ना, उस दिन से आप आजमा करके देख लेना आपके रिजल्ट कितने ज्यादा होंगे। सेकंड, उसके बाद जब थोड़ा सा एक बार हैप्पी सर के साथ बैठे, उस टाइम थोड़ा सा सिस्टम स्लो चल रहा था, बिजनेस इतना ग्रो नहीं कर पा रहा था, स्पीड कम हो गई थी, तो हैप्पी सर के साथ एक बार काउंसलिंग करने का मौका मिला, तो उन्होंने दो चार बातें मुझे बहुत अच्छी अच्छी समझाई, मैं आज भी मुझे वो बातें अच्छी बहुत लगती है। तो उन्होंने एक चीज बोली कि लुबाना जी, अगर लंबा समा जिंदगी इसमें कामयाबी लेनी है ना आपने, अगर तो सिर्फ दस बीस तीस लाख चालीस लाख पचास लाख कमाना है तो फिर तो जैसे मर्जी करते रहो, लेकिन अगर लंबा समय इसमें कामयाबी लेनी है, ठीक है, अगर सही तरीके से कामयाबी लेनी है, ऑलराउंड के आपका मान सम्मान भी बनना है, सिर्फ पैसा ही नहीं कमाना, हर चीज चाहिए हमें। अगर उसके हिसाब से तो दो चार चीजें आपने ध्यान रखनी है, दो चार बातें बहुत जरूरी ध्यान रखने के। सबसे पहली चीज उन्होंने बोली कि कभी भी फंडामेंटल्स को नहीं छोड़ना आपने। जो किसी भी बिजनेस के सिद्धांत होते हैं ना, उनको कभी नहीं छोड़ना। सिद्धांतों के ऊपर पूरा पहरा देना, सिद्धांतों के ऊपर पहरा दोगे तो आप बहुत लंबा समय चलोगे, लेकिन जिस दिन आपने सिद्धांत तोड़ दिए ना अपने सारे के सारे, सिद्धांत क्या होते हैं, फंडामेंटल्स क्या है, क्या अपनी ईमानदारी बना के रखनी, किसी की कोई पेमेंट आती जाती है सारी की सारी, ये दूसरे का पराया धन है, इसको हाथ नहीं लगाना, संभाल के रखना। ये नहीं कि किसी की पेमेंट आ गई इस हफ्ते उसको नेक्स्ट वीक भेज देंगे, खा ली है खर्च कर ली, दूसरे की आई उसको उसके नेक्स्ट वीक भेज देंगे। एक बार ये आदत बन गई तो ये सारी उम्र जाएगी नहीं, तो आपका बिजनेस कभी भी ऊपर जा ही नहीं सकता जिस व्यक्ति को ये आदत बन जाती है। और हर चीज में ईमानदारी रखनी है, चाहे अपलाइन के साथ है, डाउनलाइन के साथ है, वर्किंग के साथ है, सपनों के साथ है, अपनी ईमानदारी रखनी है, पंक्चुअलिटी बना के रखनी है, जो टाइम दिया वो बना के रखना, ठीक है। अपनी जिम्मेवारी अपने ग्रुप की लेखनी है, चाहे आपके नीचे दो लोग हैं, चार लोग हैं, दस लोग, बीस लोग, जितने भी है, you are the captain of your team. आपकी जिम्मेवारी बनती है अपनी टीम को लीड करने की, एज ए लीडर आपने लीड करनी है अपनी टीम को, उस चीज का ध्यान रखना उस चीज के ऊपर। और उसके साथ साथ मॉरल करेक्टर आपका सही होना चाहिए अगर आपने लंबा समय चलना है तो। ये कुछ बातें मुझे बहुत सारी जिंदगी मैंने उनकी बांध के रखी अपने तो, और उनके ऊपर पहरा भी दिया आज तक, ठीक है। पेशेंस बना के रखनी है, patience is the key to success in the networking. Networking में अगर सबसे ज्यादा किसी चीज की जरूरत है तो वो है पेशेंस, क्योंकि हर व्यक्ति कहीं ना कहीं डोल जाता है। कोई पांच साल में डोल जाता है, कोई सात साल में, कोई आठ साल में, कोई दस साल में भी डोल जाता है व्यक्ति। डोलता कब है? जब हंसता खेलता परिवार होता है। कई बार कभी अप लाइन छोड़ गया, ये नहीं कि हमें झटके नहीं लगे, हमें भी झटके लगे। कई बार कई बार हजार हजार की डाउन लाइन एक साथ ही छोड़ जाती थी, कई बार अप लाइन छोड़ गई, कई बार डाउन लाइन छोड़ गई, कहीं किसी ने कुछ कर दिया, कहीं किसी ने कुछ कर दिया। तो ये तो पता था, पहले शुरू शुरू में बहुत बुरा लगता था, लेकिन उसके बाद जो एक चीज गांठ बांधी थी कि it is my own business, कि ये मेरा खुद का बिजनेस है, ये मेरा खुद का बिजनेस है, बस चाहे ऊपर वाला छोड़ता तो छोड़े, डाउन वाला छोड़ता तो छोड़े, मैंने कोशिश जरूर करनी है कि डाउन वाले को ना छोड़ा ना छोड़े, लेकिन अगर फिर भी कोई छोड़ता तो फिर ठीक है, अपने रिलेशन बना के रखो, आराम से सत श्री अकाल सत श्री अकाल बुलाते जाओ, नमस्ते नमस्ते सब करते जाओ, लेकिन अपना काम जहां पर आता है कि it is my own business, मेरा बिजनेस है, इसको मैं ना तो किसी को खराब करने दूंगा, ठीक है। अगर सिस्टम में कोई काम करता है तो ठीक है, सिस्टम में नहीं काम करता तो उसके साथ जो भी बनता करो, लेकिन सिस्टम को फॉलो करते जाओगे तो आप लंबा समय तक चलोगे। अगर सिस्टम को छोड़ दिया, सिस्टम को छोड़ दिया, कहते हैं ना देखो एक पतंग उड़ रही होती है ना आकाश में, तो उसकी डोर किसके हाथ में होती है? नीचे जो पतंग चढ़ा रहा है उसके हाथ में डोर होती है। तो जो पतंग होता है ना ऊपर, वो इधर उधर भाग रहा होता है, इधर उधर भाग रहा होता है बहुत। उसका होता है कि यार मेरे मालिक ने डोर क्यों बांध के रखी हुई है, मेरी डोर छोड़े तो मैं खुला आसमान में उड़ूं। लेकिन सोचो कि जब उसकी मालिक डोर तोड़ देता है तो पतंग कहाँ पर होती है? पतंग थोड़ा देर तो आसमान में उड़ती है, लेकिन उसके बाद हिच चोटे खाती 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 जमीन पे आ जाती है।
नीचे।
तो आप देखते हो कि लोग नोचते कैसे हैं उसको। ऐसे ही है जब आदमी सिस्टम के साथ जब तक चला हुआ है ना, तो अपने आप को बहुत समझदार सब समझने लग जाता है। लेकिन समझदारी कहाँ पर है? मैं अगर इतना कुछ अचीवमेंट्स की है तो मैं ये नहीं कि मैं पहले मेहनत नहीं करता था, मैं तो पहले ही वैसा ही था, पहले एनर्जेटिक था, सब कुछ था, मेहनत था। लेकिन ये अचीवमेंट्स कैसे हुई? जब सिस्टम के साथ जुड़ा, अपने आप को सिस्टम के साथ बांधा, जो सिस्टम के रिक्वायरमेंट्स थी तो वो पूरी की, सेल्फ डिसिप्लिन अपना बना के रखा, पेशेंस बना के रखी अपने साथ। बहुत बार समय आया हमारे घर पे भी क्लेश होता था, कई बार बीवी बोलते थे कि नहीं छोड़ देते हैं, नहीं हम हमसे नहीं होगा, बहुत साल हो गए, ये हो गया वो हो गया, कई कुछ होता था घर पे कभी, क्योंकि बिजनेस है, बिजनेस तो ईसीजी की तरह होता है, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे। चाहे आपने एक करोड़ रुपया लगा के शुरू किया, चाहे आप एक अरब लगा के शुरू किया, चाहे दो अरब लगा के शुरू किया, बिजनेस कभी भी स्मूथ चल ही नहीं सकता। जो शब्द बिजनेस चल गया, बिजनेस शब्द जिसके साथ लग गया, ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे जाएगा ही जाएगा, ठीक है, अगर चल रहा है तो। तो ये हर चीज मेरे साथ भी हुई है। तो मैं यही आपको मेन चीज यही कहना चाहूंगा, दो चार चीजें के बस इसको अपना समझो बस। सबसे जो दो चीजें इसका सीक्रेट जो मैं बात करने वाला था कि यही सीक्रेट है। एक तो अपने ऊपर प्राउड फील ना शुरू करना शुरू कर दो कि एज ए dewsoft इन आपको अपने ऊपर प्राउड होना शुरू होना चाहिए, आपके अंदर हीन भावना नहीं होनी चाहिए, अपने ऊपर विश्वास करो। और दूसरा कि इसको अपना समझ लो कि it is my own business, कि ये मेरा खुद का बिजनेस है, और अपने साथ ये प्रतिज्ञा लेके चलना, हमने टिकना है बस इस सिस्टम में, टिकना तो पड़ेगा ही, अगर टिकेंगे नहीं तो कुछ पा नहीं सकते। तो एक ही अपने साथ वो चीज लेके चलनी है कि ये मेरा सिस्टम है, it is my own system, और मैंने इस सिस्टम में से अपने खुद के सपने पूरे करने हैं, अपने माँ बाप के सपने पूरे करने हैं, अपनी फैमिली के सपने पूरे करने हैं, और अपने डाउन लाइन के सपने पूरे करने हैं। और मैं इस, इस चीज के लिए, इन सपनों को पूरा करने के लिए, कामयाबी के लिए मैं तब तक लगा रहूंगा, तब तक लगा रहूंगा जब तक मैं कामयाब नहीं हो सकता।
चाहे धूप हो, चाहे छां हो, गर्मी हो, सर्दी हो, दिन हो, रात हो, मैं तब तक जुटा रहूंगा, तब तक जुटा रहूंगा जब तक मैं कामयाब नहीं हो जाता। अगर ऐसी प्रतिज्ञा आपके मन में है, अगर ऐसा आपके साथ डिटर्मिनेशन लेके चलोगे, ऐसी निष्ठा लेके चलोगे, तो जिंदगी में कोई ऐसी पावर नहीं है जो आपको dewsoft में कामयाब होने से रोक सके। तो मेरे ख्याल में समय भी काफी हो गया, तो यही एक छोटे से मैसेज के साथ बाइंड अप करना चाहूंगा कि क्यों जमी पर क्यों जमी पर बैठकर आसमान देखता है, क्यों जमी पर बैठकर आसमान देखता है, अरे उठ पंखों को खोल उड़ान भर, क्योंकि जमाना सिर्फ उड़ान देखता है, सिर्फ उड़ान देखता है, सिर्फ उड़ान देखता है। Thank you very much, thank you Rishi sir, thank you Anurag sir, thank you all of you, thank you very much.
Thank you, thank you so much respected Guru ji, आपने बहुत जबरदस्त, बहुत बढ़िया नॉलेज दी है हमें, ठीक है ना। जैसे सर ने आपने बोला है, हम भी वैसे वैसे हम भी आगे बढ़ेंगे। जैसे सर आपने जॉब को छोड़कर डिसीजन लिया, हर एक सपना सच किया है, हम भी आपके साथ प्रॉमिस करते हैं सर, जैसे जैसे आपने बोला, जो भी रूल बताए हैं हम उसके ऊपर पहरा देंगे और हम और आप हमारी टीम भी आगे बढ़ेगी सर। हम भी अपने भाई बहन, हमारे पेरेंट्स के सभी सपने सच करेंगे। जब तक सच नहीं होंगे सर, आपसे प्रॉमिस करते हैं dewsoft में डटे रहेंगे, हर एक सपना सच करेंगे। और दोबारा नेक्स्ट वीक नए सेशन के साथ मिलेंगे दोस्त, तब के तब तब के ले लिए ऑल द बेस्ट। बहा के पसीना मंजिल को पाना पड़ता है, बहा के पसीना मंजिल को पाना पड़ता है, दहेज में नहीं मिलती हैं मंजिलें, इन्हें खुद ही कमाना पड़ता है, खुद ही कमाना पड़ता है। Okay, all the best, thank you, thank you so much respected sir.
Thank you very much, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you sir.
Recording stopped.